नमस्ते दोस्तों, आप लोगों ने महसूस किया होगा दिन प्रतिदिन आपके पशुओं की बीमारियाँ बढ़ती ही जा रही हैं। इसका कारण चाहे कोई भी हो, लेकिन मुझे लगता है कि हम लोग प्रकृति की गोद से कहीं ना कहीं दूर होते जा रहे हैं। कुदरत ने हमारे आसपास बहुत से ऐसे पेड़ पौधे दिए हैं जिनकी असीम शक्तियाँ हैं, जिनका उपयोग करके हम हमारे पशुओं की सभी तरह की बीमारियों का इलाज बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। मगर प्रॉब्लम क्या है, हम कुदरत की असीम शक्ति को पहचान नहीं रहे हैं। कहीं ना कहीं आधुनिकता की दौड़ में हम भटक गए हैं, जिसके कारण दिन पे दिन हमारे पशुओं की बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं। आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ जो पौधा पूरे भारतवर्ष में हर जगह मिलता है। इस पौधे का नाम, आप मेरे हाथ में जो ये पौधा देख रहे हैं, आप अच्छे से देखिए, इस पौधे का नाम है भूमि आंवला। भूमि आंवला एक ऐसा पौधा है जो आपको आपके घर के आसपास ज़रूर मिल जाएगा और इस और इस मौसम में तो ये आपको बहुत मात्रा में आपके आसपास पाएगा। भूमि आंवले के इस पौधे के उपयोग से आप अपने पशुओं की कई तरह की बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है, इन पेड़ पौधों से आपके पशुओं को सिर्फ फ़ायदा होता है। तो आइए अब हम चर्चा करते हैं कि भूमि आंवले का उपयोग हम हमारे पशुओं की किन किन बीमारियों में कर सकते हैं। भूमि आंवले का उपयोग आप अपने पशुओं की कई तरह की बीमारियों में कर सकते हैं। सबसे पहले तो लीवर, लीवर के लिए भूमि आंवला कुदरत का एक वरदान है। आपके पशुओं को भूख ना लगे, पशुओं को दस्त लग जाए, पशुओं को कब्ज हो जाए, पशुओं को अपच हो जाए। कई बार क्या होता है, आपके पशु कुछ ऐसा वैसा खा लेते हैं जिससे उन्हें फूड पॉइजनिंग हो जाती है। तो फूड पॉइजनिंग के लिए भी ये पौधा बहुत ही अच्छा काम करता है। तो आप मान के चलिए पेट की सभी बीमारियों के लिए भूमि आंवले का उपयोग हमें करना चाहिए। आप किसी भी कंपनी के Liver Tonic उठा के देख लीजिए, सबके अंदर आपको मिलेगा भूमि आंवला, कहीं ना कहीं उनके अंदर ज़रूर है। तो जब बड़ी-बड़ी कंपनियां इन पेड़ पौधों का उपयोग कर रही हैं तो हम किसान सीधा ही कंपनियों से ना लेके और अपने जंगल से, अपने आसपास से इनको उखाड़ के अपने पशुओं पे यूज क्यों ना करें। इसमें हमें बहुत से फ़ायदे हैं। एक तो विलुप्त होती प्राचीन भारतीय चिकित्सा बचाई जा सकती है। दूसरा, किसान को जो रोज़ दिन पे दिन वो दवाइयों में पैसे ख़राब करता है, वो पैसे बचाए जा सकते हैं। तो पेट की बीमारी के लिए आपको भूमि आंवला उपयोग करना है। दूसरा, आपके पशु को चर्म रोग हो जाए, चर्म रोग के लिए भी भूमि आंवला बहुत ही अच्छी औषधि है। ये नहीं है कि ये इसका रिजल्ट दो या तीन महीने में आएगा, आपको एक हफ्ते के अंदर ही आपके पशु के शरीर के अंदर फ़र्क दिखने लग जाएगा। उसके बाद आपके पशु के शरीर में कहीं भी कोई भी जख्म हो जाए, जख्म कैसा भी हो, आपको क्या करना है, भूमि आंवले की ये पत्तियां लेनी है, इन पत्तियों को ग्राइंड करके और आपके पशु के जख्म के ऊपर लेप कर दीजिए, जख्म कैसा भी हो जख्म भर जाएगा। इसका एक और बहुत ही अच्छा प्रयोग है जिसको मैं टोटका बोलूँगा। टोटका मैं इसलिए बोलूँगा, हमारे बुजुर्गों का मानना था पशु के शरीर में घाव में किसी भी तरह के कीड़े पड़ गए और कितनी भी मात्रा में पड़ गए हो, भूमि आंवले के पूरे पौधे को उखाड़ के और लाल रेड कपड़े के अंदर लपेट के उसके गले के अंदर बाँध दो आप, वो कीड़े अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। तो ये टोटका एक दो नहीं, मैंने 10-20 किसानों से पता किया, बहुत ही अच्छा टोटका है, किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो हमें उपयोग ज़रूर करना है। उपयोग करके आपको जब ये लगे इनके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं तो मुझे बताना भी है ताकि मैं और किसान लोगों को भी बता सकूं। उसके बाद आपके पशु का कभी पेशाब रुक जाए या आपके पशु को पथरी हो जाए तो उसमें भी इस पौधे का बहुत ही चमत्कारी उपयोग है, आप करके देखिए। इसको कूट के पानी में घोल के पिला देना, आपके पशु का पेशाब उतर जाएगा। इसके अलावा आपके पशु को बुखार हो जाए तो बुखार में भी आप इस पौधे का उपयोग कर सकते हैं। बुखार को ये पौधा बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देता है, बुखार के जो वायरस हैं उनको ख़त्म कर देता है। साथ ही इस पौधे का एक विशेष उपयोग है। कई बार हम क्या करते हैं, हमारे जो पशुओं के छोटे बच्चे हैं उनको हम डीवार्मिंग करवाते हैं। डीवार्मिंग करवाने से आपके पशुओं के बच्चों की आंखों की रोशनी चली जाती है। मैंने एक नहीं कई केसों में ऐसा देखा है। इस तरह के केस में मैंने इस पौधे का उपयोग किया, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया। मैंने बहुत से किसान भाइयों को बताया है कि इस पौधे का रस निकाल के और उस रस को उसकी आंख में डालने से उसकी आंख की जो रोशनी चलेगी, धीरे धीरे वो रोशनी आ जाएगी। जिसको भी मैंने इस पौधे के बारे में बताया है खासकर आंखों के लिए, अगर वो इस वीडियो को देख रहा है तो कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर बताना इसके फ़ायदे के बारे में, क्योंकि आपको फ़ायदा हुआ है तो मैं चाहता हूं कि आपके और किसान भाइयों को भी हो। आपका भी एक रुपये नहीं लगा, आपकी जिम्मेवारी बनती है कि आप भी इस पौधे के बारे में प्रचार करें। अगर आपके पशु को फ़ायदा हुआ है तो और भी किसानों का हक है कि उनको भी फ़ायदा होना चाहिए। इसके अलावा पशुओं में एक बहुत बड़ी समस्या है थनैला रोग की। थनैला रोग की अगर हम शुरुआत में ही चिकित्सा करें तो मात्र ये पौधा ही थनैला रोग को ख़त्म कर सकता है। हमें करना क्या है, इस पौधे को पीस के ग्राइंड करके और पशु के थनों पे लगाना है। लेकिन ध्यान रहे कब, शुरुआत में। अगर थोड़ा सा भी थनैला रोग बढ़ गया तो ये पौधा उस पर अपना चमत्कारी असर नहीं दिखा पाएगा। थनैला रोग देश में इतनी तेज़ी से फैल रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं, शाम तक हजारों किसानों के मेरे पास मैसेज आते हैं जो थनैला रोग के बारे में मेरे से सलाह लेते हैं, मैं उनको गाइड करता हूं। थनैला रोग की मैंने एक औषधि बना रखी है जिसकी काफ़ी डिमांड है, क्योंकि थनैला रोग इतनी तेज़ी से फैल रहा है पशुओं में। किसान की रीढ़ की हड्डी अगर तोड़नी है तो थनैला रोग ने तोड़नी है। किसान इतना मेहनती है कि वो दिन रात मेहनत करता है, लेकिन जैसे ये रोग आता है किसान का एक लाख रुपए का पशु बीस हज़ार रुपये का हो जाता है। तो थनैला रोग से आप अपने पशुओं को ज़रूर बचा कर रखें। मैंने जो थनैला रोग में औषधियाँ उपयोग कर रखी हैं, आपकी रसोई में भी वही औषधियाँ हैं, जैसे काली मिर्च, काला जीरी, चिया घास हो गई, खेपरा की छाल हो गई, नौसादर ठेकरी होगी, ये थलेना रोग के लिए बहुत ही अच्छी औषधि हैं। इनका आप उपयोग कीजिए अपने पशुओं पे ताकि आपके पशु स्वस्थ रहें और साथ ही विलुप्त होती भारतीय प्राचीन चिकित्सा को बचाया जा सकते। तो मेरे साथ साथ आप लोगों का भी कर्तव्य बनता है कि आपके आसपास जितने भी पेड़ पौधे हैं उन सबको बचाने की मेरी इस मुहिम में मेरा साथ दीजिए। आप ज़्यादा भी नहीं ना तो महीने में एक पेड़ का, एक पौधे का ज़रूर रोपण कर दीजिए। वो पेड़ पौधा आने वाले समय में हमारे पशुओं की चिकित्सा बनेगा, हमारे लिए ऑक्सीजन छोड़ेगा। साथ ही आप हर रोज़ सुन रहे हैं प्रदूषण इतना बढ़ गया, वहाँ इतना बढ़ गया, किसान ने वो कर दिया, किसान ने ये कर दिया, किसान ने कुछ नहीं किया। अगर धरती को कोई बचा रहा है तो वो है सिर्फ किसान। किसान अन्नदाता है, अन्नदाता को दोष देना सबसे गलत है, क्योंकि अगर अन्नदाता ने अन्न को पैदा ही नहीं किया तो हम खाएंगे कहाँ से। तो मैं आप लोगों को हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, किसान को आप ब्लेम ना कीजिए, ब्लेम कीजिए आप अपने आप को। आप पेड़ पौधे लगाइए ना, पेड़ पौधे लगाने के बाद प्रदूषण फैलना ही नहीं है। जितना प्रदूषण होगा पेड़ पौधे खत्म कर देंगे। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि Bhumi Amla जो इस समय कॉमन है, हर जगह पाया जाता है, इसके बारे में सभी किसान भाइयों को पता लगे। धन्यवाद।